अजिए पहले जिंदगी दार त्यां रखना है, कि जिंदगी रहन दिया, तो पेपर भी हो जाने है, अगर जिंदगी नहीं रही, बुमारी ज़्यादा प्हैल गई, बच्चे ज़्यादा भीमार हो गई, तो किन्ने उपड़ा आणा है, तो किन्ने पढ़ना है, किन्ने कि इस देन आड़े आइस तभी इफेक्ट आ रहे हैं इस करके थोड़ा और दूसरी गल्ले भी है कि साथे जिस्ता पिंड़ना देविच नेटवर्क ही नहीं है स्कूल ते कॉलेज नू विद्यादा मंदिर कि हाजानदा है मगर करोना वारस दे चल दे हुए यह मंदर दे दर्वाजे वी बंद हो चुके ने आज असी श्री मती रमा चोपड़ा एसडी कन्या विद्याले विच पुझे हा जित्थे असी गल बात करांगे इत्थे दे प्रिंसिपल स्तिंदर कालो नाल अज गल कर दे हां प्रिंसिपल माम नाल और जान दे हां इस दे बारे नमशकार माम मैं थोड़ा वेलकम कर दिया के आटी निउस ते ति मैं सब तो पहला जाना चाहनी है कि होन जड़ा सिरकार ने ओर देते हैं कि एक्जाम्स नहीं होनगे ता ए जड़ा ओर है जड़ा फैसला किता गया है एक किस हाथ तक स्टूडेंट्स लीज चंगा यह फैस सरकार ने ठीक ले आए क्योंकि करोना वाइरस बहुत ज़्यादा फैल चुका है जड़ा भी बच्चे एकठे होनगे पेपर देंगे एक्जाम्स बैठनगे एक बच्चा भी इंफेक्टेड होएगा तो उस ते नाल बग्की बच्चें देंफेक्टेड होनदा डर रहेगा इस करके फैसले दा सिदा स्वागत कर दिया कि यह ठीक डिसीजन है बिल्कुल कि पेपर अजे पॉसिबल नहीं है तो नहीं करने चाहिए जदो पॉसिबल होएगा पेपर हो जानगे माम जे एक्जाम्स नहीं होनगे तो एसेस्मेंट लाई जाएगी बच्चें दें ते एसेस्मेंट क्या डिसीजन ठीक रहेगा क्योंकि कई वरी क्यों दा बच्चा किसी इश्यू दिव करके किसी कारण करके लास्ट एक्जाम सहीत रहते के नहीं नहीं दे सक्या ते क्या ए मतलब पार्शेल्टी नहीं हो जाएगा अगर उसी पुराणे वाले एक्जाम्स बेसेस ते हो ते नंबर लगावांगे ता तो दोरा अपने पेपर दे के अपने इंप्रूमेंट कर सक देने और उना नू उना दी इंप्रूमेंट वाला सेटिफिकेट मिलेगा उना दी माक्षीट ते भी असर पाऊगा कि कई वारी कि हुंदा कि री एवलेशन या सच काइंड ऑफ जितरा आपा दुवारा एक्जाम् दोबारा पेपर देने ते वह जो नंबर उना दे आणगे ओही लगनगे ना ठीक है ना अगर बच्चे ने मेहनत किती है बच्चे पूरी तेयारी है बच्चे ठीक तरह पेपर अपना अटेम्ट करदा है उससे नंबर वज्जन दे तो उस नंबरा देनार ही डिगरी माम जे बच्चे चलो आंगे एकने देन ता स्कूल खुलनगे कॉल्जिस खुलनगे ते उदेनार लेटर तुसी की की प्रकॉशन्स लए हुए है असी पहले भी सारे प्रकॉशन्स लए चुके सी क्योंकि एक्जैम होने सी बाच पोस्ट पॉन हो गए उस ते लिए बच्च करने के उनना दा किसे कोई किसे नो पानी ने पलाना खुदी पानी पीन के अपनी बॉटल दे विचो और सैनिटाइजर अपनी कोल रखने बाकि जो गेट जो एंटर कर देने विड़ोट मास्क कोई बच्चा अंदर नहीं आएगा और उत गेट की पर ही सैनिटाइज करवा कि उनना दे हैंट सोन ओना अगयान दे माम एक किस हद तक ठीक है कि आपा एक्जाम नहीं ले रहे या री एसेस्मेंट जड़ा असी माक्स ले किस हद तक ठीक है मैं अगरिया कि नहीं होना चाहिएदा बट कई बच्चे फिर भी मेरा सेम क्वेशन हो जाएगा कि फिर भी त प्यारी विच था रहने ते की एफेक्ट क्या होना दे फ्यूचर विच पएगा फ्यूचर ली था पंगाल कर चुक है कि जो बच्चे ने त्यारी किती है उनना दा पेपर दोबारा हो दे सक देने अगर उचान देने बाकि देखो आसी पहले जिंदगी दा त्यां रखना ह कि जिंदगी आ रहन गिया ता पेपर भी हो जानगे अगर जिंदगी नहीं रही बमारी ज़्यादा फैल गई बच्चे ज़्यादा बीमार हो गए ते किननों पड़ाना ते किनने पढ़ना ते किनने पेपर देने है ठीक है इस करके ए परिकॉशन तर लेनी पहेगी मैं आवांगी ओनलाइन ग्लासेज होते हुड यह चल जन चाल पया कि बिकाज अफ करोना वायरस कोई भी बच्चा स्कूल अर्समर्थ है ते ओनलाइन क्लासेज किस हद तक ठीक ने ओनलाइन क्लासेज बगी समय दी जरूरत है हुड ठीक है ना छोटे बच्चे नहीं ते ल ना नो ठीज कर लें तो ज्यादा वदी है बाकी एट्थ क्लास तो ऑनवर्ड्स बच्चे समय दार हो जान देने ओ अपने मुबाइल तो और लैप्टॉप तो फड़ सक देने कर सक देने पर दूसरी गर लेगी है कि इस दिन आले आईस तो भी इफेक्ट आ रहे है इस करके थोड़ा है और दूसरी गर लेवी है कि साड़े जिस तरह बिंडा दे विच नेटवर्क ही नहीं है तो थे बच्चे आनों साड़े दे बच्चे नों कोई इंफर्मेशन देनी में साड़ेली प्रॉब्लम हों दिया कही वरी सानों अपने बंदेनों ना दे कार्पेज ना बंदा है कि उन दस सो बच्चन पेपर हो रहे है डेट शीट आगी है सम्तिंग तो ओ बच्चे ऑनलाइन की पढ़ने ठीक है साड़े भी टीचर्स ने कोशिश किती ग्रूप बनाएं वाट्सेप ते यूट्यूब ते साब तरह करके अपने लेक्चर पांदे रहें ने उन किस तरह में जो भी प्रॉसेस से लेवांगे जो भी परसीजर साड़ा होएगा उस देनाल साड़ी कोशिच ही रहेगी कि बच्चेयां तक उना दा मटेरियल उना दा स्लेबर्स उना देनाली इंटच रहें के पचाया जाए जिसना तुछी गाल किती कि टीचर्स सारा कुछ कर रहें ने मैं जाना जाएंगे कि टीचर्स ते किस हद तक एजड़ी है एक सच काइंड फ्रॉब्लम ही है क्योंकि कारदा कम भी करना अट दे सेम टाइम लेक्चर्स पर पर करने कि मतलब एच तुसी बिंग टीचर किस हद तक टीचर्स जड़ी कार रहें यह कोई प्रॉब्लम उना ना पुछलन देने प्रॉब्लम शेयर करते ने बच्चे उदा आंसर करते ने कोई वड़ी काल नहीं है ता साथी ड्यूटी है सेम सी टेस्ट जद उसी लगी दा तो सीम प्रॉसस टेस्ट वगरा विच वी चलदा है मार्क्स और ओल दीज थिंग्स तेस् प्रॉब्लम हो जन्दा है ते मैं जानना चाहंगी तो अड़कोल की किन जड़ा करूना वाइरस जड़ा है गा एक कोई चांसे है कि साल स्कूल खुलन दे चांसे तो हम लग रहे ने ता सरकार देखेगी ना जिमें जमें कंट्रॉल हो जाएगा देखो यह कंट्रॉल ता हो नहीं है बाकी गल्ले है कि करोना वाइरस ने हूं जाना नहीं है साड़े सी एम साब भी ही कहन देने सारे डॉक्टर्स भी ही कहन देखेगी तो जड़ो असी प्रिकॉशन लेके चलांगे ते मेरा ख्याल होड़ी होडी हर्ड है में उन्नो टी भी बढ़ जाएगी तो सारे स्कूल कॉलज भी खुल जानगे तो स्कूल कॉलज खुल लेगी तो बाकी यसी त्यार बैठें पड़ा अंड़ी है सी तब बैठेंगे कुछ बढ़ूगा ने थे सानु जीना देदेना ली पहना होड ते तुस मैं तुसी की बात सुजिस्ट करना चाहोगे लोग कानू रि चाह करांगे बचावी चहीं बचाए इस करके सानु केरफूली चलना चाहिए अपने हांड़ वाश करते रहना चाहिए ज्यादा करके सब न तो ते जानते ज्यादा अच्छी गाल है पाकि सैनिटाइजर असी एमर्जेंसी नाल रखना चाहिए था सबनू जेते भी जरूर चाहिए अपने परिबाकी फैमिली मेंबर्स नो बाच चहीं मिलना चाहिए यह नहीं के जान देए इस तो इदर बैठो उधर बैठो ते कुछ वाइरस नाल आ गया तो कर्दे भी फैल जाए सानु सब नो ही मिल जूल के इस मिमारी देना लड़ना है इस नो इतो दूर भी क प्रिकॉशन ही लगागे तहीं दूर होएंगी अद्रवाइस फिर असी फास सकतें तो सी स्टूडेंट्स नो एग्पैशन रिले टेड की अड़्वाइस करना चाहों तो स्टूडेट्स नो भी ऐही करना है कि अपने स्टूडेंट्स तो पड़े लिख्य हैं वह अपने अ लेने हैं ओ जिनना जडियान पड़ लोग ने उनना नूँ उसुन के चंगितरा समझा के उनना दिनाल इंटाच रहें तान जो सारे समाज दे विच्चु इस कुरूने दिनाल लड़न दी एक अवेर्नेस आज है और एक कुरूना जो होली होली करके अपने आभी खतम हो जाए एस ही गे डॉक्टर्स तिंदर कालो जिनने सानू बहुत वधिया इंफर्मेशन दितिया है रिगार्डिंग एडुकेशन और एक्जाम्स सो देख देर हो क्या आटी न्यूस